कृपया ध्यान देंगे, 69th BPSC prelims के लिए VCS GS 250 series ये चलाए जा रहे हैं, जिसमें अभी हम हिस्ट्री पे हैं। देखिए, हिस्ट्री का जो प्रश्न होता है उसमें मॉडर्न से, मीडियाइवल से और एंशिएंट से इस तरह प्रश्न पूछे जाते हैं। मॉडर्न से 25 होता है, मिडाइवल से 5 और एंशिएंट से भी 5 प्रश्न आते हैं। लगभग यही रेशियो होता है। और टोटल प्रश्नों की संख्या हिस्ट्री से 35 होती है, जिसका हम कई बार जिक्र कर चुके हैं। इसमें कम और अधिक, यानी बहुत सारे आप वीडियो देखे होंगे तो कोई कहेंगे कि 30 से 35 प्रश्न आता है हिस्ट्री का, कोई कहेंगे 35 से 40 रहता है, कोई कहेंगे 25 से 30 आ जाता है। मतलब पता किसी को नहीं है, लेकिन अपना गेस इस तरह से करेंगे कि लगेगा कि जो पता है केवल उन्हीं को पता है, आपको कुछ पता नहीं है। लेकिन आप भी पढ़ाई लिखाई करते हैं, आप भी पढ़ते हैं, इसलिए ये जानकारी आपको भी होनी चाहिए। और ये वीडियो भी पड़े हुए हैं चैनल पर, पहले देख सकते हैं आप इसको कि ये प्रश्न किस तरह से अरेंज किए जाते हैं और किस तरह से बीपीएससी पूछती है, उसका सब कुछ हमने किया हुआ है। आइए हम इसको अब शुरू करते हैं। स्वतंत्रता आंदोलन से संबंधित जो उस समयावधि में प्रकाशित पत्र पत्रिकाएँ थे या पुस्तकें थी, उस पर अभी हम देखेंगे। आ, ये एपिसोड उसी पर आधारित है। जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्न बन सकते हैं इस बार 69th के लिए, उसको अभी देखेंगे। अभ्युदय, लीडर और हिंदुस्तान, इस तीनों आ, को लिखा है मदन मोहन मालवीय ने, यानी इसके लेखक अथवा संपादक ये थे। इंडियन मिरर और वाम बोधनी के लेखक केशव चंद्र सेन हैं। इंडिपेंडेंट के मोतीलाल नेहरू हैं। ध्यान देंगे, कामरेड और हमदर्द ये दोनों के मोहम्मद अली हैं, जबकि केसरी जो मराठी में और मराठा जो अंग्रेजी में आ, लिखा गया था, और गीता रहस्य जब इन्हों जब यह जेल में थे तब लिखे थे, ये बाल गंगाधर तिलक के द्वारा लिखा गया है। कर्मयोगी, युगांतर, वंदे मातरम, लाइफ डिवाइन, सावित्री और नेशन और सावित्री, ध्यान देंगे, ये जो है अरविंद घोष के द्वारा लिखा गया है, जबकि नेशन जो है ये गोपाल कृष्ण गोखले की कृति है। उसके बाद आ, बंगाली आ, ये लिखा है सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने, ये बंगाल के ही थे। भवानी मंदिर पत्रिका के संपादक थे Varindra Kumar Ghosh. Young India, Harijan, Navjivan, Hindu Swaraj, my experiment with truth, ये महात्मा गांधी की लेखनी है, इसको ध्यान रखेंगे। ये सारे बीपीएससी ने पूछे हुए हैं पूर्व के परीक्षाओं में। संवाद कौमुदी ये राजा राम मोहन राय की कृति है। सोम प्रकाश ये ईश्वरचंद्र विद्यासागर की कृति है, और अमृत बाजार पत्रिका ये शिशिर कुमार घोष की है, इसको ध्यान रखेंगे। उसके बाद कॉमनवेल्थ और न्यू इंडिया, ये बीपीएससी ने दोनों ही पूछे हैं, ये एनी बेसेंट के थे। उसके बाद Poverty and British rule in India और रस्ट गफ्तूर, ये दोनों दादा भाई नारोजी नारोजी के द्वारा लिखा गया है। इंडिया डिवाइडेड, ये बीपीएससी ने पूछा है क्योंकि ये बिहार से ही थे। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद भारत के प्रथम राष्ट्रपति बने थे। इन्होंने इंडिया डिवाइडेड नाम की एक पुस्तक लिखी थी, तो ये महत्वपूर्ण है, ध्यान रखेंगे। अनहैप्पी इंडिया, इसको लाला लाजपत राय ने लिखा है। इंडिया विंस फ्रीडम, गुब्बारे खातिर और अल हिलाल, ये तीनों ही कई बार बीपीएससी ने पूछे हैं। अबुल कलाम आज़ाद के द्वारा ये लिखा गया है। डिस्कवरी ऑफ इंडिया, ध्यान देंगे, इंडिया डिवाइडेड लिखा है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने, जबकि discovery of India, glimpses of world history और मेरी कहानी, इस तीनों को जवाहरलाल नेहरू ने लिखा है। उसके बाद इंडियन अनरेस्ट, ये लिखा है सर वैलेंटाइन सिरोल ने। उसके बाद इंडिया फॉर इंडियंस, इसको लिखा है चितरंजन दास ने। उसके बाद होम एंड द वर्ल्ड और गीतांजलि, इस दोनों के रविंद्रनाथ ठाकुर हैं लेखक। नील दर्पण के दीनबंधु मित्र हैं। सोजे वतन, कर्मभूमि, शतरंज के खिलाड़ी, नाम से ही स्पष्ट है, मुंशी प्रेमचंद इसके लेखक हैं। उसके बाद भारत भारती, ये मैथिली शरण गुप्त हैं इसके लेखक। भारत दुर्दशा, भारतेंदु हरिश्चंद्र हैं इसके। कांग्रेस का इतिहास पट्टाभी सीतारमैया के द्वारा लिखा गया था। सत्यार्थ प्रकाश बीपीएससी ने न जाने कितने बार पूछे हैं, दयानंद सरस्वती इसके लेखक हैं, आप इसको ध्यान रखेंगे। इंडियन स्ट्रगल सुभाष चंद्र बोस ने लिखा है, यह भी बीपीएससी पूछ चुकी है और इसमें और महत्वपूर्ण नहीं है। एक है मिरातुल अखबार, जिसको बीपीएससी ने पूछा था, इसको ध्यान रखिएगा। मिरातुल अखबार जो था वो राजा राम मोहन राय के द्वारा प्रकाशित किया गया था। एक भारतीय पत्रकारिता के ये अग्रदूत कहे जाते हैं अभी भी और उस समय भी थे। इन्होंने 1821 ईस्वी में बंगाली साप्ताहिक एक पत्रिका निकाला था जिसका नाम था संवाद कौमुदी, और 1822 के आसपास इन्होंने फारसी भाषा में एक अखबार निकाला था जिसका नाम था मिरातुल अखबार। तो ये आप स्पष्ट रूप से ध्यान रखेंगे, ठीक है। ये एपिसोड यहीं समाप्त होता है, पुनः हम अगले एपिसोड में आपसे मिलते हैं। धन्यवाद।